पती वस असुराल जनों के खिलाब लिखवाया मुकादमा जियां खबर ए यूपी के जनपत कास गंज के सहर में नदरे गेट जोरा बोरा वाली गली पर इस्तित दुकान जनता क्लोथ हाउस के बाहर एक महिला बैठी हुई थी जो मीडिया को देखते ही फूर फूर कर रोने लगी महिला लश्मी महिस्वरी ने मीडिया कर्मियों को ओर होते हुए अपना दर्ज बया करते हुए बताया कि उसका विवा मैंक महिस्वरी पूतर राकिस महिस्वरी नदरे गेट कास गन से आरे समाज द्वारा हिंदू मैरेज एक्ट 25 सन 1955 के तैत खुई थी साधी के खरती मांगो और मार पिडसे पर्चान महिला ने CiRPC की गंबी धरायो में अभियोग सत्राजनों और पती के विरुद्ध दर्ज करा दिया महिला ने बताया कि उसके बाद तो मानों 12 सी आ गई महिला ने बताय कि अभियोग दज होने के बाल उसको मुकदमा वापस लेने के लिए दबाव बनाये जाने लगा वापस न लेने पर उसे जान से भी मारने की धमक्या मिलने लगी पिडिता ने बताय कि उसके साथ आरूपी पती ने धोके से साधी की थी और जिसके साथ भी मीडिया करीमियों के सामने दिये पिरित महिला का कहना है कि दबाव बनाने वालों में सत्पाधाई लोग भी सामिल है जिसे उसे जान से माले जाने का खत्रा है देखे काजगं से संजे सिंखी यह रिपोर्ट लेकर ऐहाँ जो असोख नाम के खड़ई है वो ही खड़े है तरह जो ऑ्र लमने चोडए लिए बतल ही और मुझे नागूप्स ले ले बड़े, नहीं थे अभी सर्क पूरी थे अभी पारए थे मुझे ऊट नहीं, तो तुझें गोली मर्वा दी कैप तुम्हें टुबड़े करवा देंगे इसे तरह से मुझे यह दिलवाई जा रही भी इसे तरह से तक फिर बाद में और उल्टा यही पुलिस को बनाते हैं मैं तो अकेली बैठी हूं बता हुए क्या तर्सक्ति हूं मेरे पास बरते के अलावा मैं मर गई हडूंगी यहां से आप यह अपने घर के अं साधी करने की और मुझे मार पीट और बाद बाद पर पैसे मांगना दवंगया दिखाने के खिलाव मेरी साधी यहां जंता क्लॉथ हाउस मयंक ज्वैलर्स नदरीगेट कास गंज जोरव और अकुवान इन जंता क्लॉथ वालों के घर में हुई है दस साल पहले हाँ नौ इ यह है मेरी साधी का प्रूफ ने अबारब अगरि अ गरिश्याहता है ऐगरिशादी का प्रूफ झाल झाल